जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। देवगुरु बृहस्पति 22 तारीख को सुबह पांच बजकर के चौदह मिनट पर अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। कहां जाएंगे? मंगल के घर में जाएंगे, मेष राशि में जाएंगे। तो मेरे कर्क राशि के जो बड़े प्रिय जातक जातिका हैं उनके लिए कहां जाएंगे? ये आपके दशम भाव में गोचर करने जाएंगे, भाग्य स्थान के स्वामी होकर के। अब भाग्य के माध्यम से आपके कर्म की बंद जो कुंजी, जो ताला बंद था, उसको कुंजी के माध्यम से खोलने जा रहे हैं देवगुरु बृहस्पति। तो अब आपके काम में अच्छा रिजल्ट आएगा, मन में प्रसन्नता होगी, आर्थिक लाभ होगा। दसम भाव पर बैठ करके सेकंड हाउस को पंचम दृष्टि से देखेंगे, यानी जो आप बिजनेस करेंगे, जो आप कर्म करेंगे, एक तो काम में नए नए अवसर आपको प्राप्त होंगे, आप अपने कार्य का विस्तार कर पाएंगे, आप, आपका कार्य खूब बढ़ेगा, खूब विस्तार होगा, नए अवसर इत्यादि मिलेंगे और उस काम से धन का भी अच्छी तरीके से आगमन होगा। वाणी में सॉफ्टनेस आएगी, वाणी में पॉजिटिविटी आएगी। तो आपका जो अभी तक प्रभाव था, शब्द का अच्छा नहीं पड़ रहा था, वो प्रभाव पड़ेगा। सप्तम दृष्टि फोर्थ हाउस पर होगी साहब, आपको वाहन की प्राप्ति होगी, आपको प्रॉपर्टी की प्राप्ति होगी। तो बृहस्पति आपके लिए बहुत अनुकूल रिजल्ट लेकर के आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा। वेलकम भी करना है इनका, स्वागत भी करना है। तो कैसे स्वागत करेंगे? पांच पीले फूल लेना है और कहीं भी भगवान विष्णु की प्रतिमा हो, श्रद्धापूर्वक जाकर के उनको अर्पण करना है। नहीं हो भगवान विष्णु की प्रतिमा तो केले के पेड़ की जड़ पर ले जाकर के चढ़ाइए। बाईस तारीख को सुबह इस प्रकार देवगुरु बृहस्पति का वेलकम कीजिए, आप देखिए आनंद आ जाएगा। परमात्मा आपको सुखी रखे, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ यहां पर वाणी विराम देता हूं। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।